नमस्कार दोस्तों, मैं jeevraj bairwa। पिछली वीडियो में अपन DSLR कैमरे के हर बटन के बारे में जाना था, ठीक है। और अब इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जैसे डीएसएलआर आपने जैसे इकतीस सौ, बत्तीस सौ, तैंतीस सौ कोई सा भी कैमरा लिया, उसके साथ में जो kit Lens आता है अठारह पचपन, जो बेसिक लेंस होता है, ठीक है, उस लेंस से आपको पीछे का बेग्राउंड कैसे ब्लर करें अपन। बोलते हैं ना, आपको सुना भी होगा कि यार इस लेंस से ब्लर नहीं होता है, इतना ब्लर नहीं होता है। माना कि उतना ब्लर नहीं होता, लेकिन आप अगर थोड़ा सा टिप्स और थोड़ी सी टेक्निक लगाएं तो इससे भी ब्लर हो जाता है, ठीक है। तो इससे ब्लर कैसे करें अपन, वही अपन इस वीडियो में मैं बताऊंगा। देखिए, पहले ही चीज़ तो आप अठारह पचपन अगर लेंस से अगर आप फ़ोटो खींच रहे हो और आपके सब्जेक्ट आपका फोकस रहना चाहिए और पीछे का बेग्राउन्ड ब्लर रहना चाहिए, तो उसके लिए आपको एक दो तीन चीज़ें जो हैं मोस्ट इम्पोर्टेंट है वो ध्यान में रखनी है केवल। जैसे मेरे पास जो कैमरा है डी छप्पन सौ, अगर मेरे पास छप्पन सौ से मैं अगर फ़ोटो खींचूँ, ठीक है, खींचने के बाद में मैं इस अठारह पचपन से ही खींचूँ, लेकिन मेरा जो मेरा जो, अ, अ, जो सब्जेक्ट है वो बिल्कुल फोकस्ड होना चाहिए और पीछे का बेग्राउन्ड ब्लर आना चाहिए। तो उसके लिए क्या करना है आपको, जैसे ये अठारह पचपन है तो आपको अठारह पे नहीं रखना, जो इसकी फोकल लेंथ है हाईएस्ट ये पचपन एम एम, ठीक है, इसको जूम कर लेना है पचपन पे, ठीक है, पचपन पे जूम कर लिया आपने और कुछ नहीं किया, ठीक है, पचपन पे कर लिया। दूसरी चीज़ क्या है, जैसे मान लो कि मैं एक सब्जेक्ट हूँ, ठीक है, मेरी कोई फ़ोटो खींच रहा अठारह पचपन लेंस से, पचपन उन्होंने उसने जूम कर लिया, मैं उसका सब्जेक्ट हूँ और मेरे पीछे बेग्राउन्ड है ये। अब ये मेरे को फोकस्ड चाहिए, डी फोकस चाहिए और मैं, मैं फोकस में होना चाहिए हूँ, है ना, मेरे, मैं क्लियर दिखूँ और ये डी फोकस हो। तो उसके लिए और कुछ नहीं करना, मेरे मतलब सब्जेक्ट और बेग्राउन्ड के बीच में डिस्टेंस दे दो, ठीक है, वो ऑटोमेटिक आपका ब्लर आएगा ही आएगा। मेरे और जैसे मैं सब्जेक्ट हूँ तो मेरे और मेरे बेग्राउन्ड के बीच में, मेरे सब्जेक्ट और मेरे सब्जेक्ट के बेग्राउन्ड के बीच में थोड़ा डिस्टेंस दो, और सब्जेक्ट प्लस कैमरा जो है, जो भी खींच रहा है उसके और उसके सब्जेक्ट के बीच में भी थोड़ा सा डिस्टेंस दो। आपकी फोकस जो इमेज आएगी वो बिल्कुल फोकस्ड आएगी, पीछे का बेग्राउन्ड ब्लर ही आएगा, ठीक है। आपको इस वीडियो में मैं आपको करके बताता हूँ। जैसे मेरे पास ये अठारह पचपन लेंस है, मैंने पचपन एम एम पे कर लिया इसको, ठीक है। अब मैं आपको एक फ़ोटो खींच के बताता हूँ कि पीछे का बेग्राउन्ड जो है ब्लर कैसे करें। एक मिनट दोस्तों, जैसे कि ये मेरा सब्जेक्ट मैंने चुन, मैंने लिया है ये वाला सब्जेक्ट, ठीक है, ये लो, ये मेरा सब्जेक्ट है और मेरे सब्जेक्ट और ये मेरा सब्जेक्ट यहाँ पड़ा है, देख रहे हो ना, मेरा सब्जेक्ट यहाँ रख रहा हूँ, मेरे सब्जेक्ट और बेग्राउन्ड के बीच में थोड़ी सी दूरी है, ठीक है। मैं यहाँ लेके फोटो खींचूंगा डी छप्पन सौ से अठारह पचपन लेंस से, ठीक है। ये मैंने रख दिया, ये मेरा अठारह पचपन का लेंस है, देख रहे हो, मतलब कैमरा है डी छप्पन सौ, ये रही अठारह पचपन है, पचपन पे मैंने जूम कर लिया, ठीक है।
आपको कुछ नहीं है कि मेरे को कैमरा कुछ नहीं आता, केवल ऑटो पे ही रख दो। लो जी, ऑटो पे रख लिया मैंने, ठीक है, मैंने कुछ नहीं किया, ऑटो पे रख लिया, ऑटो में भी आपको दे देगा वो, ठीक है। अगर मैं ये देखिए, ये पचपन पे मैंने जूम कर लिया है, ठीक है, ये मेरे कैमरे और सब्जेक्ट के बीच में मैं डिस्टेंस रख रहा हूँ, ठीक है। मेरा जो फोकस रहना चाहिए ये यहीं पे रहना चाहिए, ये जो मेरा है ना यहीं पे, ठीक है। ये मैंने फ्रेम, मेरा फ्रेम ले लिया, ठीक है, पीछे का बैकग्राउंड भी लेना है, ठीक है जी, ये कर लिया। और जैसे इसकी फ्लैश नहीं खोल रहा है ये, तो फ्लैश खोल देते हैं अपन, ठीक है। ये मैंने चुन लिया मेरा सब्जेक्ट, ये लो जी, ठीक है, दिख रहे हो ना आप, ये देखो, हम्म, हम्म, ठीक है, ये देखिए सर, देख रहे हो ना, ये मैंने फ़ोटो ली। अब मैं आपको जूम करके बताता हूँ, ठीक है। ये मेरा जो सब्जेक्ट था, ये देखिए, ये मैंने लिया था, ये देखिए, यहाँ तक कि आपको जो है ये जो सब्जेक्ट है बिल्कुल फोकस्ड रहेगा, ठीक है। ये मैं जूम कर रहा हूँ, ये मैंने जूम कर लिया, जूम करके मैं ये फ़ोटो दिखा रहा हूँ, ये देखिए, दिख रहा ना क्लियर आपको, ये देखिए दिख रहा है, ये देखिए बिल्कुल मेरा फोकस जो है सब्जेक्ट बिल्कुल फोकस। अब मैं इसके पीछे के बैकग्राउंड के बारे में बात करूँ, ये देखिए, ठीक है, मैं जूम करके बैकग्राउंड दिखाता हूँ आपको, ये देखिए, ये देखिए डिफोकस आया ना, ये देखिए कुछ नहीं दिख रहा आपको, धुंधला धुंधला हो गया ये, ये देखिए, ये देखिए, ये लो पूरा पूरा डिफोकस हो गया। जब मैं सब्जेक्ट पे जाऊंगा मेरे, ये देखिए, ये रहा, ये आ गया मेरा सब्जेक्ट, ये फोकस्ड है, ठीक है। तो इस तरह से आप खींच सकते हो, ऑटो मोड में भी खींच सकते हो, किसी भी मोड में हो आप चाहे, पर आपके सब्जेक्ट और बैकग्राउंड के बीच में आप डिस्टेंस रख लो, कैमरे और सब्जेक्ट के बीच में भी थोड़ा सा डिस्टेंस दे दो, और आप जैसे अठारह पचपन का लेंस है तो उस पर पचपन एम एम फोकल लेंथ पे रखो, और आप अपने सब्जेक्ट पे फोकस्ड करो, पीछे का बैकग्राउंड ऑटोमेटिक ब्लर दे देगी, दे देगा, ठीक है दोस्तों, धन्यवाद। अगर आपके पास है कैमरा तो करके देखिए, बिल्कुल आपको फ़र्क दिखेगा ही दिखेगा। धन्यवाद दोस्तों, अच्छा लगे तो लाइक और सब मतलब शेयर कीजिए दोस्तों।